Welcome my YouTube channel byasnarayan mishra। आज हमारा नेक्स्ट वीडियो है digital awareness and cyber security का। हमारे इसी तरह से वीडियो देखने के लिए यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपने पहले सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू सो मच। आप हमारे चैनल को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसको डाउट ज़रूर क्लियर करेंगे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू ए पी का पूरा नाम क्या है? इसका आंसर बताइए आप लोग, फिर हमारे आंसर से मैच करिए। तो इसका आंसर है वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। ध्यान रखना, अगर लास्ट में पी है कंप्यूटर में तो 99% केसेस में पी का मतलब प्रोटोकॉल ही होता है। तो डब्ल्यू ए पी का पूरा नाम क्या है? डब्ल्यू से वायर, ए से एप्लीकेशन, पी से प्रोटोकॉल। ब्लूटूथ क्या है? हम लोग सब ब्लूटूथ का यूज करते हैं, तो ब्लूटूथ है क्या एक्चुअल में? इसका आंसर आप लोग बताइए और फिर मेरे आंसर से मैच करिए। तो ये दो डिवाइस के बीच में कनेक्शन फिट करने के लिए, तालमेल बनाने के लिए या दो डिवाइस के बीच में कनेक्शन को परफेक्ट करने के लिए ये एक रेडियो टेक्निक है जो एक छोटी रेंज के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का वह ग्रुप या समूह जो किसी यूजर को बिना परमिशन कंप्यूटर नेटवर्क के यूज से रोकता है। मतलब, मतलब हमें यदि कंप्यूटर नेटवर्क को यूज करना है तो हमें परमिशन लेना पड़ेगा यूजर को जो यूज करता है। तो ऐसे हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का वो जो ग्रुप होता है, उस समूह, वो समूह होता है, उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं फायरवॉल। वो क्या कहलाता है? फायरवॉल। फायरवॉल एक ऐसा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का एक ऐसा ग्रुप है जो यूजर को पहले इससे परमिशन लेना पड़ता है। परमिशन का मतलब उसमें एक सॉफ्टवेयर बन, एक पासवर्ड टाइप का होता है, उसमें जब हम एक्सेप्ट कर देते हैं तब जाकर हम कंप्यूटर नेटवर्क के यूज हम कर पाते हैं। किसी वेब सर्वर को हैक करके किसी दूसरे व्यक्ति के वेबसाइट को कमांड दे देना क्या कहलाता है? किसी के वेब सर्वर को हम हैक कर लें, आए दिन न्यूज में सुनते रहते हैं कि कभी यहाँ का सर्वर हैक किया गया, वहाँ का सर्वर हैक किया गया, और फिर उसका कमांड किसी दूसरे के वेबसाइट मतलब दूसरे व्यक्ति के द्वारा होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं वेब जैकिंग। क्या कहते हैं? Web jacking. वह प्रोग्राम जो वायरस की तरह से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फैलता है। वायरस भी क्या है? एक तरह का प्रोग्राम ही है, तो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में अपने आप फैल जाता है, ऐसे इसको क्या कहते हैं? वार्म। इस प्रोग्राम को क्या कहते हैं? वार्म कहते हैं। ये एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में अपने आप ये शिफ्ट हो जाता है, इस फैल जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह फैक्ट जिसके द्वारा यह तय किया जाता है कि कोई प्रोडक्ट या सिस्टम सही है या नहीं है, सही से वर्क कर रहा है या सही से वर्क नहीं कर रहा है, उसको हम क्या कहते हैं, उस फैक्ट को क्या कहते हैं, जिससे हम ये डिसाइड कर सकें कि कोई प्रोडक्ट या सिस्टम सही से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसका आंसर है बेंचमार्क। उसे हम क्या कहते हैं? बेंचमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह सॉफ्टवेयर जो कि वेब पेज को देखने की सुविधा प्रदान करता है। एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिससे हम वेब पेज को देख सकते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? ब्राउजर। उसे हम ब्राउजर कहते हैं, जिससे हम वेब पेज देख लेते हैं। ब्राउजर भी एक तरह का सॉफ्टवेयर है। सॉफ्टवेयर मतलब एक प्रोग्राम है। सर्वर किसके द्वारा जुड़े रहते हैं? तो इसका आंसर है नेटवर्क के द्वारा जुड़ा रहता है। एम पी थ्री क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एम पी थ्री क्या है? तो एम पी थ्री एक साउंड फॉर्मेट है। एम पी थ्री क्या है? जैसे साउंड एम पी थ्री होता है, एम पी फोर होता है, ऑडियो वीडियो, तो ये एक तरह से एम पी थ्री साउंड फॉर्मेट है। सी, कोबॉल, पास्कल, जावा ये किसके उदाहरण हैं? तो ये हैं हाई लेवल लैंग्वेज के एग्जाम्पल हैं। ये सब हाई लेवल लैंग्वेज हैं, ये सब सॉफ्टवेयर हैं, प्रोग्राम हैं और ये हाई लेवल के प्रोग्राम हैं, हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे हुए प्रोग्राम हैं। प्रोटोकॉल क्या कहलाता है? तो यह नियमों का एक संग्रह है। जो रूल्स होते हैं, कंप्यूटर के कुछ रूल्स होते हैं, कुछ सिस्टम होते हैं, कुछ अरेंजमेंट होते हैं, उनका ये ग्रुप होता है प्रोटोकॉल। वह फोल्डर जिसमें लिखे गए और ना भेजे गए मैसेज रहते हैं उसको क्या कहते हैं? जैसे ईमेल में हम कोई चीज़ लिख देते हैं और फिर उसको हम भेजे नहीं, तो वो मैसेज आखिर जाता कहाँ है, किस जगह पे सेव हो जाता है, तो उसे हम कहते हैं ड्राफ्ट्स। वो कहाँ जाता है? ड्राफ्ट्स में जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परम सुपर कंप्यूटर किसके द्वारा बनाया गया था? ये सुपर कंप्यूटर का एक प्रकार है परम, तो ये किसके द्वारा बनाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है सी डैक के द्वारा बनाया गया था। ये जो है परम सुपर कंप्यूटर किसके द्वारा बनाया गया था? सी डैक के द्वारा बनाया गया था। तो इस तरह से हम हमारे जो वीडियोस कंटिन्यू आते रहते हैं, हमने क्वेश्चन अपलोड किए हैं, आप इसको देखें, कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें। Thank you very much.